नमस्कार दोस्तों, क्या आप रेगुलर सब्जियाँ खा खा कर बोर हो गए हो? तो आपके लिए यूनिक beetroot की सब्जी लेकर आए हैं। ये सब्जी भी बहुत ही टेस्टी लगेगी और आप एक बार बनाओगे तो बार बार बनाना पसंद करोगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन beetroot लिए हैं। सबसे पहले इसके छिलके निकाल लेंगे और रेडी कर लेंगे। छिलके निकाल कर रेडी कर लिया है। अब हमें टुकड़े करने हैं। यहाँ पर सब्जी के लिए छोटे-छोटे टुकड़े करने हैं। बीट के हमने टुकड़े कर लिए हैं, आप साइज देख सकते हो। अब हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम तेल लेंगे तीन से चार चम्मच जितना, और तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा चटकना शुरू हो गया है। अब हम इसमें बारीक काटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। अच्छे से चला लेंगे और सौटे कर लेंगे। लहसुन का हल्का सा कलर चेंज होने तक चला लेंगे। लहसुन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें क्रश किया हुआ अदरक ऐड करेंगे और साथ में बारीक काटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिलाकर सौटे करना है, चलाते जाएंगे। आप यहाँ पर हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को पेस्ट बनाकर भी ऐड कर सकते हो। चला लेंगे। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने दो नंग ली है। अच्छे से प्याज को बारीक काट के लिया है। साइज देख सकते हो। अच्छे से मिला लेंगे और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक चलाना, चलाते जाना है। प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। टमाटर के बीज हमने निकाल लिए हैं, चला लेंगे। अब हम इसमें थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसाले में सूखी लाल मिर्च एक बड़ी चम्मच जितना और आधी चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया जीरे का पाउडर और एक चम्मच जितना गरम मसाला ऐड करेंगे। सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे मसाले और प्याज टमाटर सौटे हो गए हैं। अब हम इसमें काटा हुआ बीट ऐड कर लेंगे और बीट को जल्द से पकाने के लिए हम यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। नमक से हमारे बीट जल्द से पक जाएंगे। अच्छे से मिला लेंगे।
स्लो फ्लेम पे थोड़ा पकाते जाना है। अब हम ग्रेवी के लिए पेस्ट रेडी करेंगे। उसके लिए मिक्सर में सूखा कोपरा ऐड कर लेंगे। पतली साइज में कट कर लिया है ताकि अच्छे से ब्लेंड हो जाए। सूखे कोपरे की जगह आप ताज़ा नारियल भी ले सकते हो। सफ़ेद तिल ऐड कर लेंगे दो से तीन चम्मच जितना, और एक चम्मच जितना हम यहाँ पर जीरा ऐड कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा दो से तीन चम्मच जितना पानी ऐड करेंगे। अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और बारीक पेस्ट बनाकर रेडी करनी है। दूसरी तरफ हमारे बीट भी थोड़े से कुक हो चुके हैं। अब हम ब्लेंड की हुई कोपरा की पेस्ट ऐड कर लेंगे। सारी पेस्ट ऐड कर लेनी है। पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो गया है। अब हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। वो भी कोपरा की जो पेस्ट बनाई थी वही मिक्सर कप में लेकर लेना है ताकि बची हुई कोपरा की पेस्ट अच्छे से सब्जी में आ जाए। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने तक उबालेंगे। स्लो फ्लेम पे ही हमें उबालना है। एक उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम प्रेशर कुकर को बंद कर लेंगे ढक्कन से और मीडियम फ्लेम पे दो से तीन विसल ले लेंगे। दो से तीन विसल लेकर कुकर ठंडा हो चुका है। अब हम चेक कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है और बीट भी अच्छे से कुक हो चुके हैं। गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया कलर के साथ और टेस्ट भी बहुत ही यूनिक। ये सब्जी आप रोटी या पराठा के साथ बहुत ही मजे से खा सकते हो। आप एक बार जरूर ये रेसिपी ट्राई करें। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।